नमस्कार friends, welcome my channel friends. जय शनि देव, जय शनि देव। फ्रेंड्स, आज की video स्टार्ट करते हैं। आखिर क्यों शनि की सवारी है कौआ, क्या है इसका धार्मिक महत्व? शनिदेव की सवारी कौआ कैसे बना और पौराणिक कथाओं में उसका जिक्र कैसे हुआ था? क्या आपने कभी शनिदेव के वाहनों को देखा है? एक नहीं बल्कि शनिदेव के नौ वाहन हैं, लेकिन उनका सबसे प्रिय है कौआ। अधिकतर तस्वीरों और धार्मिक ग्रंथों में शनिदेव को कौए की सवारी करते हुए ही चित्रित किया जाता है। हिंदू धर्म में कौए का महत्व भी बहुत है। इसे पितरों का प्रतीक माना जाता है और अतिथि के आगमन का संकेत भी। कौए को लेकर धार्मिक ग्रंथों में कई कहानियां भी हैं। आपने वो कहावत तो सुनी ही होगी, झूठ बोले कौवा काटे। इससे जुड़ी एक थ्योरी यह भी है कि शनि देव कर्म के देवता हैं और लोगों को उनके कर्मों के हिसाब से दंड भी देते हैं। ऐसे में झूठ का पर्याय किसी गलत काम से है और कौए का शनि देव के दंड से। कौए को ही क्यों शनि का प्रिय वाहन बताया जाता है और क्या है इसका धार्मिक महत्व, ये जानने के लिए हमने की पुराण का संदर्भ देते हुए हमें वह कहानी सुनाई जिसके अनुसार कौवा शनिदेव का वाहन बना था। कैसे हुआ शनिदेव का जन्म, कौवा कैसे शनिदेव का वाहन बना, उसे जानने के लिए पहले हमें शनिदेव के जन्म की कहानी जाननी होगी। सूर्यदेव की पत्नी संध्या से उनका ताप नहीं झेला जा रहा था और इसके कारण उन्होंने अपनी छाया का निर्माण किया और खुद तप करने चली गईं। उन्होंने छाया से कहा कि वो सूर्यदेव और उनके दोनों बच्चों यम और यामी का ख्याल रखेंगी। छाया भी संध्या की आज्ञा को मानते हुए कई वर्षों तक यही करती रहीं। हालांकि संध्या ने ये भी कहा था कि छाया को सूर्यदेव से दूरी बनाकर रखनी होगी। जब संध्या की तपस्या खत्म हुई तब तक छाया को सूर्यदेव से शनिदेव की प्राप्ति हो चुकी थी। क्योंकि शनिदेव छाया से जन्मे थे इसलिए कुरूप थे। ऐसे में सूर्यदेव ने खुद ही शनिदेव और छाया का परित्याग कर दिया था। जब संध्या को इसके बारे में पता चला तो उन्होंने छाया पर बहुत क्रोध दिखाया। हालांकि संध्या ने छाया को सूर्यलोक से निकालने के लिए बहुत प्रयास किए और अंततः सूर्यदेव को इसके बारे में पता चल ही गया। पत्नी के इस व्यवहार से सूर्यदेव बहुत क्रोधित हुए और छाया शनिदेव के साथ चली गईं। छाया और शनिदेव जिस वन में गए थे वहां एक कौवा उनके साथ रहता था। जब सूर्यदेव को इसके बारे में पता चला तो उन्होंने छाया और शनिदेव को मारने के लिए वन में आग लगा दी। छाया तो परछाई थी इसलिए वो आसानी से आग से निकल गई। उस वक्त कौए ने ही शनिदेव को उस आग से निकाला था।
यही कारण है कि कौआ उनका प्रिय वाहन बन गया। शनिदेव ने मांगा था अपनी मां के लिए वरदान। अपनी मां की रक्षा करने के लिए शनिदेव महादेव की शरण में गए और उनसे वरदान मांगा। इसके बाद छाया को जीवन दान भी मिला और देवी का दर्जा भी। हालांकि अपने पिता के इस व्यवहार के चलते शनिदेव ने सूर्यलोक हमेशा के लिए छोड़ दिया और उस वक्त भी कौआ उनके साथ था। यही कारण है कि शनिदेव का प्रिय वाहन कौआ ही कहा जाता है। ऐसी ही एक अन्य कथा भी है जिसके अनुसार संध्या छाया को सूर्यलोक से निकाल पाने में असमर्थ थी, इसलिए उन्होंने अपने पिता भगवान विश्वकर्मा का साथ मांगा। विश्वकर्मा को पता था कि अगर उन्होंने छाया के खिलाफ कुछ भी किया तो शनि का प्रकोप झेलना होगा, जो अब तक महादेव का वरदान पा चुके थे। ऐसे में संध्या ने छाया का तिरस्कार करना शुरू कर दिया। माता का तिरस्कार, खुद की बेइज्जती और पिता का कठोर रूप देखकर शनि देव ने हमेशा के लिए सूर्यलोक छोड़ दिया। उस वक्त शनि अपने कौए के साथ कागलोक चले गए। क्या है कौए का धार्मिक महत्व? धार्मिक मान्यता है कि कौवा पितृलोक के दूत का काम करता है और पितृपक्ष के दौरान कौओं को भोजन करवाने का मतलब होता है पितरों की आत्मा को तृप्त करना। कौओं को भोजन करवाने को शनि देव की शांति का एक उपाय भी माना जाता है। एक सियार। यदि शनिदेव का वाहन सियार हो तो अशुभ सूचनाएं मिलने की संभावनाएं ज़्यादा बढ़ जाती है, अतः ऐसी स्थिति निर्मित हो तो हिम्मत से काम लेना चाहिए। इस दौरान शुभ फल नहीं मिलता है। दो हंस। यदि भगवान शनि का वाहन हंस है तो ये ही बहुत शुभ होता है, क्योंकि इसे शनिदेव के सभी वाहनों में सबसे अच्छा वाहन कहा गया है। इस अवधि में आप अपनी बुद्धि और मेहनत के बल पर अपने भाग्य का पूरा सहयोग ले सकते हैं तथा इस दौरान आर्थिक स्थिति में काफी सुधार भी देखने को मिलता है। तीन कौवा। शनिदेव का वाहन कौवा यदि है तो हमें ये समय शांति और संयम से निकालना चाहिए, क्योंकि यदि शनि की सवारी कौवा है तो इस अवधि में घर परिवार में कलह बढ़ने, ऑफिस में टकराव की स्थिति निर्मित होती है या ये किसी मुद्दे को लेकर कलह का संकेत भी माना जाता है। अतः इस समय किसी भी मसले को आसान बातचीत के जरिए हल करना अच्छा रहता है। चार हाथी। शनि का वाहन यदि हाथी हो तो इसे शुभ नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि यह आशा के विपरीत फल मिलने का समय होता है, अतः इस स्थिति में साहस और हिम्मत से काम लेना ही उचित रहता है। पाँच मोर। यदि शनिदेव का वाहन मोर है, ये शुभ फल देने वाला होता है। इस समय में मेहनत और भाग्य दोनों का अच्छा साथ मिलता है। इतना ही नहीं, इस समयावधि के दौरान बड़ी बड़ी परेशानी का हल समझदारी से पाया जा सकता है।
छह गधा। जब शनिदेव का वाहन गधा होता है तो इसे शुभ नहीं माना जाता है और यह शुभ फलों में कमी देता है, अतः इस दौरान अधिक प्रयास के द्वारा ही कार्यों में सफलता प्राप्त की जा सकती है। सात घोड़ा। यदि शनिदेव का वाहन घोड़ा है तो हमें शुभ फल मिलते हैं, क्योंकि घोड़ा शक्ति का प्रतीक माना जाता है और इस समय व्यक्ति ऊर्जा और जोश से भरा होने के कारण इस दौरान समझदारी और संयम से हम शत्रुओं पर सरलता से विजय पा सकते हैं तथा कार्यक्षेत्र में सफलता मिल सकती है। आठ सिंह। शनिदेव का वाहन सिंह है तो घोड़े की तरह ही सिंह भी शुभ फल देने वाला माना जाता है। अगर शत्रु परेशान कर रहा है तो इस समय में समझदारी और चतुराई के द्वारा हम उसे परास्त कर सकते हैं। नौ भैंसा। यदि भैंसा शनिदेव का वाहन हो तो इस समयावधि में मिलाजुला फल मिलता है। कहने का मतलब ये है कि इस दौरान समझदारी, होशियारी से किया गया कार्य ज़्यादा बेहतर साबित होता है। यदि सावधानी हटी तो दुर्घटना घटी, यानी सावधानी से काम नहीं किया तो बुरे फल मिलने की संभावना बढ़ जाती है। फ्रेंड्स, मारे video कैसे लगा है जरूर कमेंट करके बोलना। Friends please please like comment subscribe और शेयर करना नहीं भूलना। Friends please please full video watch करना नहीं भूलना। All friends thank you thank you thank you so much और धन्यवाद। जय शनिदेव।